जय हिंद दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनाम। दोस्तों इस सेशन से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड हमेशा एक से दो क्वेश्चन आता ही है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि ईश्वर का निवास स्थान किनको कहेंगे। नोट डाउन करते चलिए, ईश्वर का निवास स्थान किसको कहेंगे? तो देव प्रयाग को, प्रयाग को कहेंगे ईश्वर का निवास स्थान। अगला क्वेश्चन देखिए, पांच नदियों की भूमि पंजाब को कहेंगे पांच नदियों की भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात टापुओं का नगर, ये रहा आपका मुंबई। सात टापुओं का नगर किनको कहेंगे? मुंबई को। अगला क्वेश्चन देखिए, बुनकरों का शहर किनको कहेंगे? तो बुनकरों का शहर कहेंगे पानीपत को। याद रखिएगा, बुनकरों का शहर कहेंगे पानीपत को। अगला क्वेश्चन, अंतरिक्ष का शहर किनको कहेंगे? बेंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा, अंतरिक्ष का शहर। डायमंड हार्बर किनको कहेंगे? तो कोलकाता इसका राइट आंसर हो जाएगा, डायमंड हार्बर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक नगर, इलेक्ट्रॉनिक नगर किनको कहेंगे? तो बेंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक नगर बेंगलुरु। त्योहारों का नगर किनको कहेंगे? तो मदुरे, मदुरे याद रखिएगा, ये आया हुआ क्वेश्चन है। त्योहारों का नगर मदुरे को कहेंगे, त्योहारों का नगर मदुरे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वर्ण मंदिर का शहर किनको कहेंगे? तो अमृतसर इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्वर्ण मंदिर का शहर अमृतसर। महलों का शहर किनको कहेंगे? तो कोलकाता इसका राइट आंसर हो जाएगा, महलों का शहर कोलकाता को कहेंगे। नवाबों का शहर कहेंगे लखनऊ, नवाबों का शहर किनको कहेंगे? लखनऊ। अगला क्वेश्चन देखिए, इस्पात नगरी, ये आपका जमशेदपुर को कहेंगे इस्पात नगरी। क्लियर है, इस्पात नगरी किनको कहेंगे? जमशेदपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्वतों की रानी, ये मसूरी को कहेंगे पर्वतों की रानी। क्लियर है, पर्वतों की रानी किनको कहेंगे? मसूरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रैलियों का नगर, रैलियों का नगर यह आपका नई दिल्ली को कहेंगे रैलियों का नगर। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रवेश द्वार, ये आपका मुंबई को कहेंगे। ठीक है ना, भारत के प्रवेश द्वार किनको कहेंगे? मुंबई को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्व का वेनिस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूर्व का वेनिस कोच्चि को कहेंगे। ठीक है, कोच्चि को, पूर्व का वेनिस किनको कहेंगे? कोच्चि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पीटर्सबर्ग, ये आपका जमशेदपुर को कहेंगे, भारत का पीटर्सबर्ग। याद रखिएगा जमशेदपुर, भारत का पीटर्स पीटर्सबर्ग किनको कहेंगे? जमशेदपुर। भारत का मैनचेस्टर किनको कहेंगे? अहमदाबाद। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद। मसालों का बगीचा इंपॉर्टेंट है, केरल को बोलेंगे आ, मसालों का बगीचा। नेक्स्ट है पिंक सिटी किनको कहेंगे? तो जयपुर को कहेंगे गुलाबी नगर, pink city Jaipur. Next question है queen of Deccan, queen of Deccan किनको कहेंगे? तो पुणे इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वीन ऑफ डेक्कन पुणे को कहेंगे। भारत का हॉलीवुड मुंबई को कहेंगे। भारत का हॉलीवुड किनको कहेंगे? मुंबई, याद रखिएगा। झीलों का नगर श्रीनगर को कहेंगे झीलों का नगर। क्लियर है, श्रीनगर को कहेंगे झीलों का नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फलोद्यानों का स्वर्ग, फलोद्यानों का स्वर्ग किनको कहेंगे? तो सिक्किम इसका सही आंसर हो जाएगा। फलोद्यानों का स्वर्ग कहेंगे सिक्किम को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी का मल्लिका, पहाड़ी की मल्लिका ये आपका नेतरहाट को कहेंगे पहाड़ी की मल्लिका। पहाड़ी की मल्लिका किनको कहेंगे? नेतरहाट को। अगला क्वेश्चन, भारत का डेट्राइट, भारत का डेट्राइट ये आपका पीथमपुर को कहेंगे। भारत का डेट्राइट किनको कहेंगे? पीथमपुर। पूर्व का पेरिस ये जयपुर को कहेंगे। जयपुर को पिंक सिटी भी कहा जाता है। क्लियर है, जयपुर को पिंक सिटी भी कहा जाता है, गुलाबी शहर। अगला क्वेश्चन देखिए, साल्ट सिटी ये गुजरात को कहेंगे क्योंकि यहाँ पे अधिकतर सॉल्ट का निर्माण किया जाता है। तो साल्ट सिटी किनको कहेंगे? गुजरात को। सोया प्रदेश किनको कहेंगे? मध्य प्रदेश, याद रखिएगा, सोया प्रदेश इनको कहेंगे। क्लियर है, सोया प्रदेश मध्य प्रदेश को कहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, मलय का देश, मलय का देश किनको कहेंगे? तो मलय का देश कहेंगे कर्नाटक को, याद रखिएगा, मलय का देश कहेंगे कर्नाटक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत की गंगा, ये आपका कावेरी को कहेंगे दक्षिण भारत की गंगा, ये इंपॉर्टेंट है, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी। नेक्स्ट देखिए, काली नदी, शारदा को कहेंगे काली नदी, शारदा को कहा जाता क्या? काली नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लू माउंटेन किनको कहा जाता है? तो ब्लू माउंटेन बोलेंगे नीलगिरी पहाड़ियाँ, नीलगिरी की पहाड़ियों को कहेंगे ब्लू माउंटेन। अगला क्वेश्चन देखिए, एशिया के अंडों की टोकरी, एशिया के अंडों की टोकरी किनको कहेंगे? तो आंध्र प्रदेश को कहेंगे एशिया के अंडों की टोकरी, आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का हृदय किनको कहेंगे? तो अजमेर, याद रखिएगा, अजमेर, राजस्थान का हृदय किनको कहेंगे? अजमेर को। सुरमा नगरी किनको कहेंगे? तो बरेली, याद रखिएगा, सुरमा नगरी किनको कहेंगे? बरेली को। अगला क्वेश्चन देखिए, खुशबुओं का शहर, खुशबुओं का शहर किनको कहेंगे? कन्नौज, याद रखिएगा, खुशबुओं का शहर किनको कहेंगे? कन्नौज को, खुशबुओं का शहर कन्नौज।
अगला क्वेश्चन देखिए, काशी की बहन, ये आपका गाजीपुर को बोलेंगे। काशी की नगर बहन किनको कहेंगे? गाजीपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लीची नगर देहरादून को कहेंगे लीची नगर। क्लियर है, देहरादून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का शिमला, ये माउंट आबू को कहेंगे। राजस्थान का शिमला माउंट आबू। क्लियर है, राजस्थान का शिमला किनको कहेंगे? माउंट आबू। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक का रत्न, ये इंपॉर्टेंट है। कर्नाटक का रत्न किनको कहेंगे? तो मैसूर को कहेंगे। कर्नाटक का रत्न मैसूर। कर्नाटक का रत्न किनको कहेंगे? मैसूर। अगला क्वेश्चन देखिए, अरब सागर की रानी कोच्चि को ही कहेंगे अरब सागर की रानी। याद रहेगा, कोच्चि को बोलेंगे अरब सागर की रानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का स्विट्जरलैंड, भारत का स्विट्जरलैंड किनको कहेंगे? कश्मीर। याद रखिएगा, भारत का स्विट्जरलैंड कश्मीर को कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्व का स्कॉटलैंड, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूर्व का स्कॉटलैंड मेघालय को कहेंगे। पूर्व का स्कॉटलैंड किनको कहेंगे? मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, ये इंपॉर्टेंट है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर जो है कानपुर को कहेंगे। नेक्स्ट वन देखिए, मंदिरों और घाटों का नगर, मंदिरों और घाटों का नगर किनको कहेंगे? तो वाराणसी याद रखिएगा, मंदिरों और घाटों का नगर वाराणसी को कहेंगे। धान का डालियाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धान का डालियाँ छत्तीसगढ़ को कहेंगे। क्लियर है, धान का डालियाँ किनको कहा जाता है? छत्तीसगढ़ को। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का पेरिस जयपुर, इस बार पूछा गया SSC का क्वेश्चन है, भारत का पेरिस किनको कहेंगे? जयपुर को, जिनको पिंक सिटी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मेघों का घर मेघालय कहलाता है। मेघों का घर किनको कहेंगे? मेघालय में, यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बगीचों का शहर तो कपूरथला को कहेंगे, इस नाम को याद रखिएगा, बगीचों का शहर कपूरथला। क्लियर है, बगीचों का शहर किनको कहेंगे? कपूरथला को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी का स्वर्ग श्रीनगर को कहा जाता है, पृथ्वी का स्वर्ग। क्लियर है, श्रीनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ों की नगरी, ये आपका डूंगरपुर को कहेंगे पहाड़ों की नगरी। क्लियर है, डूंगरपुर याद रखिएगा, पहाड़ों की नगरी डूंगरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का उद्यान, ये आपका बेंगलुरु को कहेंगे भारत का उद्यान, भारत का उद्यान बेंगलुरु, यहाँ पे अधिकतर इलेक्ट्रॉनिक जो भी सामान है ये बनाया जाता है। भारत का उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का बोस्टन, भारत का बोस्टन किनको कहेंगे? अहमदाबाद को। भारत का बोस्टन अहमदाबाद गुजरात। क्लियर है? भारत का बोस्टन किसको कहेंगे? अहमदाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोल्डन सिटी अमृतसर को कहा जाता है। गोल्डन सिटी किनको कहेंगे? अमृतसर को। अगला क्वेश्चन, सूती वस्त्रों की राजधानी, सूती वस्त्रों की राजधानी ये मुंबई रहेगा, सूती वस्त्रों की राजधानी। नेक्स्ट वन देखिए, सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई। अगला क्वेश्चन देखिए, पवित्र नदी, पवित्र नदी जो कि ग्लेशियर से निकलती है, गंगा नदी को कहेंगे पवित्र नदी, जो कि लगभग 2525 किलोमीटर लंबा है। गंगा नदी दो नदियों के संगम से बनती है, दो प्रमुख नदी जो कि भागीरथी और अलकनंदा, जो कि दो देवप्रयाग में जाकर के मिलती है और आगे जाकर के गंगा नदी का निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार का शोक कोसी नदी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और झारखंड का शोक किनको कहेंगे? झारखंड का शोक और पश्चिम बंगाल का शोक ये आपका है दामोदर नदी। झारखंड और पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर नदी। बिहार का शोक कोसी। वृद्ध गंगा गोदावरी को कहेंगे, याद रखिएगा, वृद्ध गंगा किनको कहेंगे? गोदावरी को। क्लियर है? पवित्र नदी किनको कहेंगे? गंगा नदी को। भारत का शोक कोसी, वृद्ध गंगा गोदावरी और पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर। ठीक है, यहीं पर अटैच कीजिएगा, झारखंड का शोक ये भी आपका दामोदर ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोट्टायम की दादी, ठीक है, कोट्टायम की दादी किनको कहेंगे? तो मलयाला को कहेंगे, याद रखिएगा, मलयाला कोट्टायम की दादी, मलयाला। जुड़वा नगर ये आपका हैदराबाद और सिकंदराबाद को कहेंगे, हैदराबाद, ठीक है, जुड़वा नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ताला नगरी तो अलीगढ़ को कहा जाता है ताला नगरी, याद रखिएगा, अलीगढ़ को क्या कहेंगे? ताला नगरी। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कानपुर को कहेंगे। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा किनको कहेंगे? कानपुर, याद रखिएगा, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कानपुर को कहेंगे। नेक्स्ट देखिए, पेटा नगरी आगरा को कहेंगे पेटा नगरी, क्लियर है, आगरा को कहेंगे पेटा नगरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का टॉलीवुड, भारत का टॉलीवुड किनको कहेंगे? तो कोलकाता इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का टॉलीवुड कोलकाता को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, वन नगर देहरादून को कहेंगे वन नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य नगरी किनको कहा जाता है? सूर्य नगरी जोधपुर को कहा जाता है। क्लियर है, सूर्य नगरी जोधपुर, याद रखिएगा, सूर्य नगरी किनको कहेंगे? जोधपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का गौरव ये चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है, राजस्थान का गौरव। क्लियर है, चित्तौड़गढ़ राजस्थान का गौरव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोयला नगरी किनको कहेंगे? तो धनबाद इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, धनबाद। कोयला नगरी धनबाद को कहा जाता है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग जो कवर करने वाले हैं वो है पंचवर्षीय योजनाओं में प्राथमिकता और प्रमुख क्षेत्र, ठीक है। पंचवर्षीय योजनाओं में प्राथमिकता और प्रमुख क्षेत्र, इस टॉपिक को हम लोग कवर करने वाले हैं। चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना, ठीक है, प्रथम पंचवर्षीय योजना ये स्टार्ट किया गया था 1951 से लेकर के 56 के बीच। डेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रीज़न, ठीक है ना, किसके कारण ये योजना चलाया गया था ये भी इम्पोर्टेंट है। तो आप लोग डेट भी याद रखिएगा, मतलब कि जो समय अवधि है और कारण, इनको याद रखिएगा। कौन से पंचवर्षीय योजना कहाँ से कहाँ तक चली थी और किन के कारण चला था, ये जरूरी है। तो नोट डाउन करते चले, यहाँ से क्वेश्चन एक या दो हमेशा आता ही है। पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा SSC और रेलवे वाला पूछता ही पूछता है। क्लियर है? चलिए तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के छप्पन तक, और ये किन के कारण हुआ था? कृषि की प्राथमिकता, ठीक है, कृषि क्षेत्र को बढ़ाने के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना चलाया गया था लगभग पाँच सालों के लिए, उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के छप्पन तक। फिर उसके बाद द्वितीय पंचवर्षीय योजना आया और ये उद्योग से रिलेटेड था, उद्योग क्षेत्र की प्राथमिकता को बढ़ाने के लिए। प्रथम पंचवर्षीय योजना कृषि से रिलेटेड था और द्वितीय पंचवर्षीय योजना उद्योग से रिलेटेड था, ठीक है। ये हुआ आपका फार्मिंग और दूसरा हुआ आपका इंडस्ट्रीज। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 से लेकर के 61 के बीच, याद रखिएगा 1956 से लेकर के 61 के बीच द्वितीय पंचवर्षीय योजना, जो कि उद्योग क्षेत्र की प्राथमिकता से रिलेटेड था। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा पंचवर्षीय योजना, तीसरा पंचवर्षीय योजना 1961 से लेकर के 66 के बीच, क्लियर है। देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना था 1951 से लेकर के 56 के बीच, द्वितीय पंचवर्षीय योजना 56 से लेकर के 61 के बीच और तृतीय पंचवर्षीय योजना 61 से लेकर के 66 के बीच था, याद रहेगा। और तृतीय पंचवर्षीय योजना में दोनों को मिक्स कर दिया था, पहला और दूसरा दोनों को, पहला में कृषि और दूसरा में इंडस्ट्रीज। तो यहाँ पे कृषि और उद्योग दोनों मिलाया हुआ है तीसरा पंचवर्षीय योजना। देखिए पंचवर्षीय योजना का मेन मोटिव था कि जितने भी युद्ध के बाद जो भी आ, हमारा इस भारत देश में जो अर्थव्यवस्था लेवल में जो गिरावट हुआ था उन सबको अप लेवल तक ले जाना, ठीक है। एक भारत को विकसित से विकासशील देश में ले जाने के लिए पंचवर्षीय योजनाओं को चलाया गया था।
जिसमें कृषि, उद्योग, क्योंकि सबसे पहले कृषि को ध्यान दिया गया क्योंकि लोगों को सेल्फ डिफेंस है ना, खुद में, खुद को और खुद में जीवित रहने का जो तरीका है उसको अपनाने के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना चलाया गया था। फिर उसके बाद आर्थिक विकास में सुधार करने के लिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो कि उद्योग के लिए कराया गया था। और तीसरा तीसरा पंचवर्षीय योजना जो कि 1961 से 66 तक जो चला था, इन दोनों को कवर किया गया, ठीक है, कृषि और उद्योग दोनों को कवर किया गया। चलिए 66 के बाद आपका 1969 से लेकर के 74 के बीच था आपका चौथी पंचवर्षीय योजना, ठीक है, 1969 से लेकर के 74 ये आपका चौथी पंचवर्षीय योजना जो कि न्याय के साथ गरीबी के विकास को हटाया, ठीक है, जो गरीब पनप रहा था इन चीज को हटाने का जो प्रावधान है वो आपका चौथी पंचवर्षीय योजना में किया गया है कि कम से कम गरीबी को आ, किया जाए और गरीबी को हटाया जाए जितना जल्दी हो पाए, ठीक है। तो उसके लिए देखिए गरीबी को हटाने के लिए लोगों को रोजगार करना जरूरी है। और रोजगार कैसे हो सकता है? ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज और लोगों को सेल्फ डिफेंस बनने के लिए कि अपने आप में किस प्रकार से खाना और पैसा का जुगाड़ हो पाए, वो है आपका कृषि, क्योंकि आसानी से लोग कृषि करके अनाज वगैरह उगा सकता है, क्लियर है। और जितने भी इंडस्ट्रीज़ है उन इंडस्ट्रीज़ में व्यवसाय दे करके, यानी कि उनमें लोगों को काम दे करके, उनको रोजगार दे करके उनके अर्थव्यवस्था को सुधारा जा सकता है। तो ये है आपका चौथी पंचवर्षीय योजना जो कि 1969 से लेकर के 74 तक किया गया, जो कि न्याय के साथ गरीबी के विकास को हटाया गया। पांचवी पंचवर्षीय योजना आपका चला था 1974 से लेकर के 79 के बीच, याद रहेगा, 1974 से लेकर के 79 के बीच। देखिए आप लोग एक बार फिर से पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी, तीसरी, चौथी और ये पांचवी तक आप लोग लिखिए, ठीक है ना। अभी जस्ट आप लोग लिखिए तो जा कर के फटाफट याद होते चलेगा। पांचवी पंचवर्षीय योजना आपका चला था 1974 से लेकर के 79 के बीच और प्रथम चला था 1951 से लेकर के 56 के बीच, ठीक है, याद रहेगा। चलिए पांचवी पंचवर्षीय योजना गरीबी और आत्मनिर्भरता, इनको हटाया गया, आत्मनिर्भरता कराया गया और गरीबी को हटाया गया, ठीक है। आत्मनिर्भरता को एक्टिव कराया गया और गरीबी को हटाया गया, किसमें? पंचवर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चला था? 1974 से लेकर के 79 के बीच। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद छठी और सातवीं पंचवर्षीय योजना। देखिए छठी पंचवर्षीय योजना चला था 1980 से लेकर के 85 के बीच, याद रहेगा 80 से 85 के बीच छठी पंचवर्षीय योजना चला था और पांचवी योजना के रूप में ही जोड़ दिया गया। मतलब पांचवी पंचवर्षीय योजना में जो कि गरीबी को हटाना है, गरीबी को हटाना है और आत्मनिर्भरता में जोर देना है, ये ये छठी पंचवर्षीय योजना में भी इसी को जोर दिया गया, ठीक है ना, जो कि चला था आपका 80 से 85 के बीच। सातवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 1985 से लेकर के 90 के बीच हुआ था। तो देखिए 80 से 85 छठी पंचवर्षीय योजना, 85 से 90 सातवीं पंचवर्षीय योजना। और ये आपका है फूड प्रोडक्शन, रोजगार और उत्पादकता पर ध्यान गया दिया गया। देखिए फूड जो होता था जैसे कि धान चावल, उनका बर्बादी बहुत ज़्यादा होता था क्योंकि उनको ढंग से और प्रोटेक्टिव तरीका से उनको रखा नहीं जा रहा था। तो इस पंचवर्षीय योजना में ये सिखाया गया कि हम फूड को किस प्रकार से प्रोडक्शन किया जाए, उनको ख़राब होने से बचाया जाए, उनकी उत्पादकता में कैसे सुधार किया जाए और किस प्रकार से लोगों को रोजगार दिया जाए, ठीक है। ये आपका सातवीं पंचवर्षीय योजना में चलाया गया था जो कि 85 से 90 के बीच हुआ था, ठीक है, 1985 से लेकर के 1990। अगला देखिए आठवीं और नौवीं पंचवर्षीय योजना। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना जो कि बिरानवे से संतानवे के बीच चला था, 1992 से लेकर के 97 के बीच आठवीं पंचवर्षीय योजना, जिसमें आपका रोजगार सृजन करना था और जनसंख्या का नियंत्रण करना था। देखिए जनसंख्या नियंत्रण मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं करना है, जो कि अधिनियम चलाया गया था हम दो हमारे दो या फिर हम दो हमारे एक, कुछ इस प्रकार से अधिनियम चलाया गया था कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन ना किया जाए, जनसंख्या पर नियंत्रण किया जाए, क्लियर है। और दूसरा था रोजगार का सृजन करना, रोजगार का सृजन करना, ठीक है। देखिए रोजगार का सृजन होगा तो लोग आसानी से कुछ धन कमा लेगा, आर्थिक व्यवस्था उसका सुधार होगा और उनका जीवन जीने का जो जरिया है, जो स्तर है, वो अप लेवल तक जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आठवीं पंचवर्षीय योजना में सिखाया गया था जो कि 1992 से लेकर के 97 तक चला। नेक्स्ट देखिए नौवीं पंचवर्षीय योजना जो कि संतानवे से 2002 तक चला था, 1997 से लेकर के 2002 तक, क्लियर है, 2002 तक चला था, 2002 तक। ये आपका नौवीं पंचवर्षीय योजना। ये था आपका प्रतिशत सातवीं सात प्रतिशत की विकास दर, ठीक है, सात परसेंट का जो विकास दर है ये आपका नौवीं पंचवर्षीय योजना में निहित है। इस चीज़ को थोड़ा याद रखिएगा, सात प्रतिशत का विकास दर। अगला क्वेश्चन देखिए, दसवीं पंचवर्षीय योजना, स्वरोजगार और संसाधनों का विकास करना, ठीक है, स्वरोजगार करना। स्वरोजगार किस प्रकार से, जैसे कि फल विक्रेता हो गया या फिर कोई ठेला वगैरह या दुकान वगैरह, ठीक है ना, ये हो गया स्वरोजगार, जो कि 2002 से लेकर के 2007 के बीच चला था। 2002 से 2007 के बीच स्वरोजगार और संसाधनों का विकास करना। देखिए संसाधन किनको कहा जाता है, तो दुनिया का हर एक वस्तु, चाहे वो लाइट हो, चाहे वो कोई बैग हो, किताब हो, कॉपी हो, कलम हो, कुछ भी जो हमारे सहायता करे, हमारे वर्क को करने में सहायता करे या फिर हमारे कामों को करने में आसान करे, इनको कहेंगे संसाधन। अगर संसाधन देखा जाए तो इनको तीन प्रकार से बांटा जाता है। एक होता है नेचुरल, एक होता है मैन मेड, ठीक है ना, और एक खुद आदमी ही एक संसाधन है, मानव संसाधन, क्योंकि एक आदमी दूसरों को हेल्प करता है, जैसे कि नाई बाल का काटना, जैसे कि टीचर पढ़ाता है, ठीक है ना, तो टीचर क्या करता है, पढ़ाता है, जैसे कि डॉक्टर ट्रीटमेंट करता है, तो ये क्या कर रहा है, दूसरों को हेल्प कर रहा है, तो ये भी एक प्रकार का संसाधन है। मैन मेड थिंग्स जैसे लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल, मार्कर, ये जितने भी है सब का सब मैन मेड थिंग्स है जो हमें हेल्प करता है हर एक कामों को करने में। नेचुरल जैसे कि हवा, पानी, जैसे कि मिट्टी हो गया, जैसे कि फॉरेस्ट वगैरह हो गया, पेड़ पौधा, तो सब का सब नेचुरल है। तो संसाधन का विकास करना भी आपका दसवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए 2007 तक डन हो गया। अब 2007 से लेकर के 2012 तक चला आपका ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ये इंपॉर्टेंट है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना पूछा गया था इस बार, जो कि 2007 से 2012 तक चला था और व्यापक और तेजी से विकास पर ध्यान दिया गया। क्लियर है, व्यापक और तेजी से विकास पर ध्यान दिया गया किस पर, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 7 से 12 तक चला था। याद रखिएगा 7 से 12 तक आपका चला था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। और उसके बाद देखिए लास्ट है आपका बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 2012 से लेकर के 2017 तक चला था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि किस पर ज़्यादा ध्यान दिया गया, स्वास्थ्य, शिक्षा और स्वच्छता पर। स्वास्थ्य पर, शिक्षा पर और स्वच्छता पर ध्यान दिया गया। क्लियर है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना। देखिए स्वास्थ्य रहेगा तो लोगों ढंग से जी पाएगा, क्योंकि स्वास्थ्य अगर नहीं रहेगा तो उनको रोजगार नहीं मिलेगा और फिर गरीबी की आ, वे में वो चला जाएगा। तो स्वास्थ्य जरूरी है, शिक्षा भी जरूरी है, क्योंकि शिक्षा क्या करता है, जीवन जीने का जो स्तर है, सोचने का जो स्तर है, रहने का, व्यवहार करने का, व्यवसाय करने का, धन कमाने का, इस स्तर को बढ़ाने में मदद करता है शिक्षा, क्योंकि शिक्षा रहेगा तो अनुशासन रहेगा और अनुशासन रहेगा तो लोग गलत वे में नहीं जाएगा। नेक्स्ट है स्वच्छता। अगर आसपास का वातावरण स्वच्छ रहेगा तो नेचर भी और मनुष्य भी बैलेंस में रहेगा। तो इन सबको सुधार किया गया था बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, जो कि 2012 से लेकर के 2017 तक चला था, याद रखिएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण स्लोगन के बारे में, महत्वपूर्ण नारों के बारे में। देखिए हमारे जितने भी दिग्गज लोग बोल सकते हैं, जैसे कि महात्मा गांधी, इन लोग, है ना, इन लोग एक महत्वपूर्ण स्लोगन दिया था एक मोटिवेशन करने के लिए, ठीक है, लोगों को मोटिव करने के लिए। इन स्लोगन के बारे में चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए पहला है जय जवान जय किसान। तो जय जवान जय किसान किन्होंने दिया था? देखिए जय जवान जय किसान इसका नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने, याद रखिएगा लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान। अभी हम लोग तीन टॉपिक पर काम कर चुके हैं और तीन टॉपिक का मतलब लगभग लगभग छः नंबर, ठीक है, छः नंबर पक्का हो गया है। तो आप लोग से ये रिक्वेस्ट है कि इसको बढ़िया तरीका से नोट डाउन करते चलिए और नए अगर व्यूअर है तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और जितनी भी सोशल मीडिया है यहाँ पे शेयर करने की कोशिश कीजिए। चलिए अगला है देखिए करो और मरो, ये नारा दिया गया था महात्मा गांधी जी के जरिए। करो या मरो का नारा किन्होंने दिया था? महात्मा गांधी। जय हिंद का नारा किन्होंने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस के जरिए। जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री। करो या मरो का नारा किन्होंने दिया था? महात्मा गांधी। और जय हिंद का नारा किन्होंने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी के जरिए जय हिंद का नारा दिया गया था। नेक्स्ट देखिए पूर्व स्वराज, पूर्ण स्वराज का नारा दिया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, पूर्ण स्वराज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हिंदी हिंदू और हिंदुस्तान, इनका नारा दिया था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा। हिंदी हिंदू और हिंदुस्तान का नारा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा दिया गया था। वेदों की ओर लोटो इंपॉर्टेंट है, ये आपका दयानंद सरस्वती जी के द्वारा दिया गया नारा है, वेदों की ओर लोटो। अगला क्वेश्चन देखिए साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन कमीशन वापस जाओ, इनका नारा किन्होंने दिया था? लाला लाजपत राय के द्वारा। साइमन कमीशन वापस जाओ लाला लाजपत राय के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए जन गण मन, ये दिया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, ठीक है। जन गण मन का नारा किन्होंने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन देखिए साम्राज्यवाद का नाश हो, साम्राज्यवाद का नाश हो किन्होंने दिया था? तो भगत सिंह, याद रखिएगा भगत सिंह के द्वारा दिया गया नारा है साम्राज्यवाद का नाश हो। अगला क्वेश्चन देखो भारत छोड़ो, भारत छोड़ो का नारा किन्होंने दिया था? तो महात्मा गांधी। एक है आपका अभियान, जैसे कि भारत छोड़ो अभियान, ये भी महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया, तो वहाँ से आप लोग को रिलेटेड करके याद कर लीजिएगा कि भारत छोड़ो का नारा किन्होंने दिया था, महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये आपका किनके द्वारा दिया गया है? इकबाल जी के द्वारा दिया गया नारा है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। नेक्स्ट वन देखिए, दिल्ली चलो का नारा किन्होंने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिया गया नारा है दिल्ली चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इनका नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस के जरिए। ठीक है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये तो फेमस है स्लोगन, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिया गया स्लोगन है। जय जगत, ये आपका भिनो विनोबा भावे जी के द्वारा दिया गया स्लोगन है, जय जगत। चलिए नेक्स्ट देखिए, कर मत दो, कर का मतलब होता है टैक्स, ठीक है, तो कर मत दो इनका नारा दिया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा, कर मत दो। ठीक है, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा दिया गया एक स्लोगन है संपूर्ण क्रांति, याद रखे रहेगा, संपूर्ण क्रांति। नेक्स्ट देखिए, who lives up India dies, ठीक है ना, who lives up India dies, ये आप, ये आपका नेहरू जी के द्वारा दिया गया नारा है। ठीक है, नेहरू जी के द्वारा दिया गया नारा। अगला क्वेश्चन देखिए, वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा दिया गया नारा है वंदे मातरम। ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी। आराम हराम है, ये आपका जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा दिया गया नारा है, आराम हराम है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वराज्य हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये किनके द्वारा दिया गया है? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा दिया गया नारा है, स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। ठीक है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये आपका राम प्रसाद बिस्मिल्ला के द्वारा दिया गया, राम प्रसाद बिस्मिल। अगला क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद, ये आपका भगत सिंह के द्वारा दिया गया नारा है, इंकलाब जिंदाबाद। मारो फिरंगी को, यह मंगल पांडे के द्वारा दिया गया नारा है, मारो फिरंगी को। क्लियर है, मंगल पांडे मारो फिरंगी को। अगला क्वेश्चन देखिए, हे राम, ये इंपॉर्टेंट है, ये महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया नारा है, हे राम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और लास्ट क्वेश्चन है कि विजय विश्व तिरंगा प्यारा, विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ये नारा दिया गया था श्यामलाल गुप्ता पार्षद के जरिए। ठीक है, श्यामलाल गुप्ता पार्षद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, thank you.